Hello dear learners, आपका स्वागत है 15 मिनट वोकैब सेशन में। और आज के क्लास में हम लोग कुछ IMPORTANT VOCABULARY के क्वेश्चंस जो हैं और वर्ड्स सीखेंगे। आज ये शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहला वर्ड जो आज हम लोगों को डिस्कस करना है वो पेक्यूनरी। पेक्यूनरी वर्ड जो होता है ये एक एडजेक्टिव होता है। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच आप ध्यान रखेंगे, it is an adjective. And fathom, this word is a verb. Fathom is a verb, ये ध्यान रखना है। पेक्यूनरी वो वर्ड होता है, ये एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है related to finance, related to money, मतलब ठीक है। तो इसके अगर हम सिनोनिम्स देखें तो इसका सिनोनिम हो जाएगा मॉनेटरी, फिस्कल, बजटरी, कमर्शियल। ये तो पेक्यूनरी का मतलब हो गया something related to money, something related to finance, और इसके synonyms monetary, fiscal, budgetary, commercial ये हो गए। एग्जाम्पल देखिए, at the moment when war seemed imminent, the leading native princes made offers of pecuniary aid. तो जिस समय वॉर मतलब इमिनेंट हो गई कि अब लड़ाई हो गई जरूर, तो उस समय जो कुछ नेटिव राजकुमार थे उन्होंने पेक्यूनरी एड का प्रॉमिस किया, मतलब उन्होंने एड, एड का मतलब सहायता, सहायता ऑफर करने की, किस किस तरीके की सहायता, पेक्यूनरी, पैसे से संबंधित, कि मतलब हम आपको पैसे देंगे। Fathom, it is a verb. Fathom का मतलब होता है किसी चीज को समझना, अंडरस्टैंड करना, उसको मापना। तो इसके देखिए सिनोनिम्स क्या क्या हो जाएंगे, comprehend, make out, decipher, measure, gauge, ठीक है, ये इसके कुछ सिनोनिम्स हो जाएंगे। एस्टिमेट करना किसी चीज को। फैदम का यूज देखिए, in such circumstances nothing less than a miracle could enable human ingenuity to fathom the secret. अब हम कह रहे हैं कि ऐसे सर्कमस्टांसेस में, ठीक है, केवल कोई चमत्कार जो है वही ह्यूमन इंजेन्युटी जो मतलब इंसानी समझ होती है उसकी मदद कर सकता है कि सीक्रेट को डिकोड करने में, कि सीक्रेट क्या है उसका पता लगा पाए, केवल कोई चमत्कार ही मदद कर सकता है, ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं। नेक्स्ट देखिए, किमेरिकल। ये जो वर्ड होता है ये भी एडजेक्टिव होता है। किमेरिकल वर्ड जो है ये भी एडजेक्टिव वर्ड है, ये आप ध्यान रखेंगे। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच एडजेक्टिव है। अच्छा, पैराइया वर्ड जो है ये नाउन है। किमेरिकल का मतलब होता है लाइक काइमेरा, ठीक है, something imaginary, not realistic, not practical, but something imaginary. तो इसका सिनोनिम देखिए, इमेजिनरी, फिक्टिशियस, फैंसीफुल, ठीक है। और एक वर्ड होता है utopian, and you can say that ideal which does not exist in reality, ठीक है। तो किमेरिकल का मतलब हो गया something which is imaginary, ideal but does not exist in reality. Example से समझिए, ideas of world revolution appear profoundly chimerical, कि जो वर्ल्ड रेवोल्यूशन के आइडियाज हैं, ठीक है, वो प्रोफाउंडली, प्रोफाउंडली का मतलब हाईली, हाईली किमेरिकल मतलब, uh, इमेजिनरी हैं, to virtually everyone in the Soviet Union today. Soviet Union में जितने भी लोग हैं उन सबके लिए जो रेवोल्यूशन का आइडिया वो एक तरीके से किमेरिकल है, उनको लगता है प्रैक्टिकल या रियलिस्टिक नहीं है, ऐसा नहीं हो पाएगा, ठीक है। पैराइया, पैराइया वर्ड जो होता है ये एक नाउन होता है और इसका मतलब होता है someone who has been rejected by others, जिसको दूसरों ने रिजेक्ट कर दिया है, उसको अलग कर दिया है अपने से, ठीक है। बड़ा अच्छा वर्ड एक English होता है, English वर्ड होता है बहुत अच्छा, इसका सिनोनिम आउटकास्ट। एक वर्ड आप लिख सकते हैं लेपर। लेपर वो लोग हुआ करते थे जिन्हें लेप्रोसी हो जाती थी, कोढ़ हो जाता था, तो बाकी समाज जो होता था वो उनसे कट जाता था, उनको अपने से अलग कर देता था, अपने से हटा देता था, लेपर हो गया, ठीक है। एक बड़ा अच्छा और वर्ड होता है English में person non grata, person non grata, या आप कह सकते हैं अनडिजायरेबल, या एक और वर्ड होता है आप कह सकते हैं अनपर्सन। तो पैराया एक ऐसा वर्ड हो गया जिसको अछूत, मतलब आप हिंदी में कह सकते हैं अनटचेबल, जिसको लोगों ने अपने से अलग कर दिया, फेंक दिया, सोसाइटी से बाहर कर दिया, अपने से अलग। एग्जाम्पल देखिए, it is a declaration that any country which does not follow the Paris Charter will become an international pariah, ठीक है। ये एक डिक्लेरेशन है। क्या डिक्लेरेशन है? कि कोई भी कंट्री जो पेरिस चार्टर को फॉलो नहीं करेगा वो एक इंटरनेशनल पराया हो जाएगा। तो इसका मतलब जो इंटरनेशनल लेवल पर बाकी कंट्रीज हैं वो उसको आउटकास्ट कर देंगे और उसके साथ में अपने जो रिलेशन हैं वो खत्म कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है Spartan. Spartan is an adjective, draconian it is an adjective as well, ये दोनों ही एडजेक्टिव हैं, ड्रैकोनियन, ठीक है। स्पार्टन आप समझते होंगे स्पार्टा से रिलेटेड है, ठीक है। जैसे स्पार्टन्स की लाइफ बड़ी हार्ड होती थी, बड़ा ऑस्टियर लाइफ वो जीते थे, ठीक है। तो स्पार्टन का मतलब हो गया हार्श, ऑस्टियर, एसेटिक, सीवियर, ठीक है। तो स्पार्टन का मतलब हो गया लाइक स्पार्टन्स, जैसे स्पार्टन्स हुआ करते थे उस तरीके से किसी चीज को, जैसे रिगरस, अगर तुम लोगों ने कभी देखा हो तो एक स्पोर्ट्स ब्रांड भी है स्पार्टन, मुझे लगता है शायद कौन एक अमेरिकन, अमेरिकन बता रहा हूँ, ऑस्ट्रेलियन कैप्टन हुआ करते थे रिकी पॉन्टिंग शायद, उस बैट से खेलते थे। अपने इंडिया में शायद एम एस धोनी का बैट को भी स्पार्टन ही स्पॉन्सर करता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखिए, a combination of exercise and Spartan diet looked like a decent way to reduce atherosclerosis, ठीक है, ये कोई बीमारी वगैरह होगी, देख लेना आप। तो हम यहाँ पे कह रहे हैं कि एक्सरसाइज और स्पार्टन डाइट का जो कॉम्बिनेशन है वो इस डिजीज को रिड्यूस कर सकता है। अच्छा, स्पार्टन डाइट का मतलब ऑस्टियर डाइट, मतलब जैसे हमारा मन हुआ तो हम ऑयली चीज भी खाते हैं, जंक फूड भी खाते हैं, लेकिन अगर हम स्पार्टन डाइट कह रहे हैं तो स्पार्टन का मतलब स्ट्रिक्ट, ठीक है, ऑस्टियर डाइट मतलब लुभावनी नहीं। फिर आ गया ड्रैकोनियन। ड्रैकोनियन का क्या होता था, एथेंस में एक लॉ मेकर था सेनेट में, उसका नाम था ड्रैको, ठीक है। तो वो अपने हार्श रूल्स की वजह से, कठोर रूल्स की वजह से फेमस था लाइफ में, मतलब वो उसके जो फेम थी वो इसलिए थी कि उसके जो बनाए नियम कानून होते थे बड़े सख्त होते थे। तो ड्रैको जो था लॉ मेकर, उसी से ड्रैकोनियन एडजेक्टिव बन गया। तो ड्रैकोनियन का मतलब हो गया brutal, cruel, ruthless, punitive, stringent. ये इसके ना कुछ सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे ड्रैकोनियन के अगर हम सिनोनिम्स देखें तो ब्रूटल हो गया, क्रूअल हो गया, रुथलेस हो गया, प्यूनिटिव हो गया, स्ट्रिंजेंट हो गया। एक आप चाहो तो और भी लिख सकते हो, ऑथोरिटेरियन, ऑथोरिटेरियन, ठीक है, मतलब जो अपना मतलब बड़े अधिकार के साथ में चीजें दूसरों के ऊपर थोप देता है, दूसरों की वैल्यूज की, दूसरों को वैल्यू नहीं करता है, तो वो हो गया ड्रैकोनियन। एग्जाम्पल देखिए, rather than investing in helping people with mental health problems, the government instead proposes draconian measures to lock them up. कि जो मेंटल प्रॉब्लम फेस कर रहे लोग होते हैं उनकी हेल्प करने के बजाय गवर्नमेंट ने क्या प्रपोज किया कि इनको लॉक देम अप कर दो, मतलब इनको बंद कर दो, इनके लिए अलग से जेल बना के, इनके लिए अलग से कुछ बना के इनको उसमें डाल दो। तो ये ड्रैकोनियन रूल है, ब्रूटल, कि जो लोग मेंटली प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उनको हेल्प करने के बजाय आप क्या कर रहे हो, आप उनको लॉकअप में डाल रहे हो, ठीक है। तो ड्रैकोनियन का मतलब something which is brutal, cruel, ruthless, punitive, stringent, authoritarian. Next में आइए, नेक्स्ट वर्ड है डायबलिक। डायबलिक जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है related to devil, demon, demon या डेविल से रिलेटेड। तो इसके सिनोनिम्स देखिए क्या हो जाएंगे, एक मिनट बच्चे, इनका पार्ट ऑफ स्पीच हो गया, इसका भी देख लिए। डायबलिक जो वर्ड होता है ये एडजेक्टिव, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव, ठीक है। मेलनकॉली जो वर्ड है ये एडजेक्टिव भी होता है और ये नाउन भी होता है। अब इसका ध्यान रखेंगे, नाउन एडजेक्टिव दोनों तरीके से इसका कॉमन यूज होता है, मतलब इक्वली यूज होता है दोनों ही तरीके से। डायबलिक के सिनोनिम्स आप लिख सकते हैं हेलिश, डेमोनिक, डेविलिश, अनहोली, ठीक है, या कुछ ऐसा जो बहुत ही ज्यादा खराब है, ऑफुल, टेरिबल, ये इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। हेलिश हो गया, डेमनिक हो गया, डेविलिश हो गया, अनहोली हो गया, ऑफुल हो गया, टेरिबल हो गया। These are the synonyms of diabolic. Example देखिए, the clergyman discovered by this means, इस तरीके से क्लर्जीमैन ने पता लगाया, क्लर्जीमैन पुजारी वगैरह लोग होते हैं, ठीक है, प्रीस्ट। क्या पता लगाया? That the spirits who cause the movements, spirits का मतलब आत्माएं वगैरह, कि वो स्पिरिट्स जिन्होंने ये मूवमेंट्स कॉज किए थे were of a diabolic nature, वो डायबोलिक नेचर की थी, मतलब वो शैतानी आत्माएं थी, ठीक है। डायबोलिक का मतलब शैतानी, डेविलिश, ठीक है। नेक्स्ट आ गया मेलंकोली। मेलंकोली वर्ड का मतलब होता है कि फीलिंग ऑफ सॉरो, ठीक है। तो मेलंकोली को अगर हम नाउन मान के इसके सिनोनिम्स लिखें तो आप देखो, despondency, despondency, dejection, gloom, sorrow, ठीक है। तो डिस्पेंडेंसी हो गया, डिजेक्शन हो गया, एक मिनट बच्चे ये थोड़ा सा गलत हो गया, ग्लूम लिखना है इसको, ठीक है, ग्लूम, सॉरो, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हो गए। पेसिमिज्म आप लिख सकते हैं, पेसिमिज्म हो जाएगा, डिसोलेशन, ये इसके सिनोनिम्स हो गए, मतलब खिन्नता, उदासी। एग्जाम्पल देखिए, the Frisian mythology has a melancholy and mystic tone. यहाँ पे मेलंकोली को हमने एज एन एडजेक्टिव यूज किया है टोन को डिस्क्राइब करने के लिए, कि जो फ्राइजियन माइथोलॉजी है ना, उसकी जो टोन है वो मेलंकोली और मिस्टिक है। मिस्टिक का मतलब रहस्यपूर्ण और मेलंकोली का मतलब उदासी भरी, ठीक है, इस तरीके की उनकी माइथोलॉजी है। And their religion partakes of the same character, और उनका जो धर्म है, उनका जो रिलीजन है, उसमें भी यही है, मतलब वो भी इसी टोन को शेयर करता है। उनका जो धर्म है वो भी मेलंकोलिक और मिस्टिक टाइप का है। नेक्स्ट देखिए, चार्लेटन, ये वर्ड नाउन होता है। चार्लेटन जो वर्ड है ना ये बच्चे, ये वर्ड नाउन होता है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है नाउन, ठीक है। फ्लैगमेटिक वर्ड जो है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव है। अब देखिए, शार्लेटन का मतलब होता है प्रिटेंडर, मतलब एक ऐसा पर्सन जो वो दिखने की या वो नॉलेज दिखाने की कोशिश करता है जो उसको होती नहीं है, उसे हम कहते हैं चार्लेटन। इसका देखिए synonyms, quack, impostor, pretender, sham. और एक English में और वर्ड यूज होता है जो लोगों को पैसे ठगने के लिए मतलब अपना रूप बदलता है, ठीक है, माउंटी बैंक, माउंटी बैंक।
ठीक है, तो शार्लेटन हो गया बहरूपिया पर्सन जो लोगों को ठगने के लिए अपना भेष बदलता है या जो कि वो नॉलेज शो करने की कोशिश करता है जो उसको होती नहीं है। जैसे झोला छाप डॉक्टर वगैरह होते हैं ना, ये वर्ड में बेसिकली यूज किया जाता था आ, नकली डॉक्टर्स के लिए, ठीक है, जो मेडिकल की नॉलेज प्रिटेंड करते थे बट उन्हें होती नहीं थी, ठीक है। लेकिन अब ये कॉमन वर्ड हो गया, हम इनका बाकियों के लिए भी यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, a quack is one who pretends to knowledge of which he is ignorant. Quack एक ऐसा पर्सन होता है जो कि उस नॉलेज को प्रिटेंड करता है जो उसको होती नहीं है, ठीक है। अ चार्लेटन, जो एक्चुअली एक चार्लेटन होता है, पर्टिकुलरली मेडिकल इंपोस्टर। अब जैसे इंपोस्टर जो होता है ना, मेडिकल इंपोस्टर जो होता है, ठीक है, उसके लिए स्पेशल वर्ड होता है क्वैक। चार्लेटन है, इंपोस्टर है, ये कॉमन वर्ड है, इनका यूज हम बाकियों के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जो मेडिकल की नॉलेज शो करने की कोशिश करता है बट उसे होती नहीं है, तो उसके लिए जो पर्टिकुलर वर्ड होता है वो होता है quack. Quack is a kind of impostor in medical field. Next आ गया फ्लैगमेटिक। फ्लैगमेटिक वर्ड का मतलब होता है कि ऐसा पर्सन जो बड़ा कूल नेचर का है, मतलब बहुत ही कूल है, इमोशनलेस आप एक तरीके से कह सकते हो, ठीक है। इम्पैसिव, काम, कूल, ठीक है, कंपोज्ड, सेरेन, ठीक है, इंपैसिव, इमोशनलेस भी आप कह सकते हो कुछ हद तक, ठीक है। तो फ्लैगमेटिक एक ऐसा पर्सन होता है जो कि मतलब एकदम से शांत है, उसके अंदर कोई ग्रीड, कोई एंगर, कोई एंग्जाइटी, कोई डिप्रेशन, कुछ पाने की चाह, कुछ खोने का डर, कुछ नहीं, शांत, ठीक है। एग्जाम्पल से समझिए, a man of placid and even phlegmatic temperament, ठीक है, he sought worldly prosperity only so far as was necessary to give him leisure for his literary work. कि वो जो पर्सन था वो प्लेसिड और फ्लैगमेटिक टेम्परामेंट का था, ठीक है। ही साउट वर्ल्डली प्रॉस्पेरिटी, उसको जो सांसारिक प्रॉस्पेरिटी होती है, पैसा, जमीन, जायदाद, ठीक है, वो बस उतने की जरूरत थी, ठीक है, only so far as was necessary, उसके लिए बस उतनी ही उसकी जरूरत थी, to give him leisure for his literary work, कि जो उसका अपना लिटरेरी वर्क था, जो उसका मतलब पढ़ाई लिखाई का काम था, ठीक है, या जो लिटरेचर लिखता था उसका जो काम था, उसमें उसको सहूलियत मिल जाए, भाई घर में खाने के लिए खाना रहेगा, रहने के लिए घर रहेगा, तो वो अपने काम पे दिमाग लगा पाएगा। तो वो वर्ल्डली जो प्रॉस्पेरिटी थी उसमें ज़्यादा नहीं खोया हुआ था, ठीक है, उसको बस उतनी वर्ल्डली प्रॉस्पेरिटी की ज़रूरत थी जितने से कि उसका जो अपना लिटरेरी वर्क था वो आराम से होता रहे, ठीक है। तो a kind of phlegmatic person हो गया। तो ये थे आज के हमारे words. I hope you must have enjoyed this, तुमने जरूर ही एंजॉय किए होंगे। And keep learning English, English को सीखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। फिर मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए ये जो हमारा पीडीएफ है हमारे Telegram Channel से आप अवेल कर सकते हैं। Telegram Channel पे अवेलेबल है, Telegram Channel है एसेक इंग्लिश, ये उसकी आईडी है, ठीक है। बाकी अगर कुछ हमसे बातचीत करनी है तो ये हमारे WhatsApp नंबर्स हैं, you can contact us on WhatsApp, ठीक है। So thanks everybody, bye, take care.